नमो राघवाय। जय श्री सीताराम। मैं रामचरित मानस का पाठ श्रवण कराने जा रही हूँ, जो कि गीता प्रेस गोरखपुर का है। यह रामचरित मानस गीता प्रेस गोरखपुर की है। और इसमें संवाद चल रहा है कि राम वन गमन को चलेगा ये। और जो लोग आजकल जो हमारी बहन बेटियाँ हैं, जो तुरंत थोड़े दिन भी नहीं होते हैं विवाह को और तलाक के लिए, कभी लड़कों की ओर से, कभी लड़कियों की ओर से तलाक शुरू हो जाता है, उनके लिए ये कितनी अच्छी चौपाइयाँ हैं, बहुत ही ज़्यादा सुख सीख प्रद देने वाली, क्योंकि रामचरित मानस ही तो हमें जीना सिखाता है। रामचरित मानस से हमें जीवन में वह सुख प्राप्त हो जाता है जो कभी कहीं किसी वस्तु से प्राप्त नहीं हो सकता है। इसीलिए हम, हमारे ऋषि मुनि महात्मा कहते हैं कि कुछ भी हो, अपनी बच्ची को रामचरितमानस का पाठ अवश्य कराया करें। तो आइए चंद्र चौपाइयाँ क्यों इतनी उत्तम है, आइए श्रवण कीजिए। जब राम वन को चले गए तो छिन छिन लख सिया राम पद, जान आप पर करतन सपन लखन चित, बंधु मातो पितु गए। राम संग सिया रहते सुखारी, पुर परिजन ग्रह सुरत विसारी। लड़की कौन सुखी रह सकती है? लड़की वही सुखी रह सकती है जो अपने पति के गृह में अपने पुर परिजन की याद भूल करके, सुरत विसारी सबकी याद भूल करके, उस घर को अपना समझ करके बड़े खुश रहती है। छिन छिन पिय विदु बदन निहारी, प्रबुदित मन चकोर कुमारी। और बहुत बहुत छिन छिन पिय बार बार भगवान राम के बदन को निहार लेती हैं। और और कैसे निहारती हैं? जैसे चकोर कुमारी, चकोरा पक्षी अपने उसको देखता है, एक दूसरे को देखते उसी तरह से थोड़ी थोड़ी देर बाद सीता जी भगवान राम को देख करके सुखी हो जाती हैं। अब सोचो, वन में राम सीता कहाँ पर हैं? वन में। और वन में रहते हुए भी सीता जी राम को देख करके और राम सीता जी को देख करके सुखी हो जाते हैं। तो इससे में क्या शिक्षा मिलती है कि किसी भी परिस्थिति में रहे पति पत्नी, लेकिन एक दूसरे को देख करके सुखी होते रहे। ना नेह नित बढ़त बिलो की, हरसित रहते दिवस जिम को की।
सिय मन राम चरण अनुरागा, अवध सहस सम बन प्रिय लागा। सीता जी भगवान राम के चरण में इतना प्रेम करती हैं कि उन्हें वन भी अयोध्या के समान प्रिय लगने लगा। परन कुटी प्रिय प्रियतम संगा, प्रिय परिवार को रंग बेअंगा। और उन्हें अपनी परन कुटी में लगने लगी और सब उसके वे लगने लगे। सास ससुर सम मुनि तिय मुनि बर, असन अमीय सम कंद मूल फल। व्यंजनों के समान कंद मूल फल लगने लगे और सास ससुर सम जो मुनि की पत्नी थी वो सब सास ससुर के समान लगने लगी। कहाँ? सीता जी को वन में। ऐसे प्रसंग आपको कभी कभी कथाओं में भी सुनने को नहीं मिल पाते हैं। यह सब रामचरितमानस की गूढ़ बातें हैं। नाथ साथ साथ री सुहाई, शयन शयन सह सम सुखदाई। अब जो उनकी साथ रीति कुश की जो उनके बिस्तर थे, लेकिन वो उन्हें शयन करते समय सुखदाई देने लगे, क्योंकि कुश के बिस्तर तो चुभते हैं, लेकिन वो भी उन्हें सुख देने लगे। लोक पहोई बिलोकत तासो जासो, ते के मोह सक विषय विलासो। सुमिरत राम हित जय जन, तृण सम विषय विलासो। राम प्रिया जग जननी सिय, कछु नया चरज तास। सोचो जो जगत जननी है सीता जी, उनके लिए भी क्या कुछ दुर्लभ है, वो सब कुछ उपस्थित कर सकती हैं। लेकिन समय के अनुसार हमारे तुम्हारे लिए लीला करती हुई कुश पे लेट करके भी सुखी हो रही हैं। इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है कि कैसी भी परिस्थिति हो, अपने पति के, चाहे पति गरीब हो अमीर हो कैसा भी हो, लेकिन उसके साथ सुखी से अपना जीवन यापन करो। कभी यह मत सोचो कि हम उसके साथ दुखी हो गए। सिय लखन जय विधि सुख लाई, सोई रघुनाथ करें सोई काई। कहे पुरातन कथा कहानी, सुने लखन सिया अति सुखमानी। अब तो भगवान राम पुरानी कथा कहानी कहने लगे। क्यों कहते हैं? क्योंकि सीता और लक्ष्मण जी सुखी रहे। इस चौपाई से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि हम अपने बिजनेस में चाहे घाटा करें बाड़ा करें कुछ भी करें, हमारे जीवन में क्या चल रहा है उसकी परवाह नहीं करें, लेकिन हमारे साथ कौन है उसके सुख का ख्याल रखें। यानी कि जो भी आपके परिवार में आपके साथ है उसको सुखी रखें। यह चौपाई भगवान राम इसलिए यह सब लीला कर रहे हैं।
जब जब राम अवध सुध कराई, तब तब बारी बिलोचन भरई। जब जब राम अयोध्या की याद करते थे, तब उनके नेत्रों से आँसू निकल जाते थे। क्यों निकल जाते थे? सुमेरे मात पित परिजन भाई, भरत स्नेह शील सेवकाई। क्योंकि कौशल्या माँ उनसे बहुत स्नेह करती थी, भरत जैसे उनके भाई थे, इसलिए राम रोने लगते थे। कृपा सिंधु प्रभु होई दुखारी, धीरज धरे कुसमय बिचारी। सोचो सीता और लक्ष्मण को सुखी रखते हैं, लेकिन अपन अपने मन में दुखी हो जाते हैं। भरत जैसे भाई को याद करके लख सिया लखन विकल हो जाई, जिम पुरुष अनुसर परिचाई। जब राम दुखी हो जाते थे, तब सीता लखन दुखी हो जाते थे। इसलिए राम सीता लखन को दुखी ना हो, इसलिए उन्हें पुरानी कथा और कहानी सुनाते थे। कह रहे थे, करहि पुरातन कथा कहानी, सुनहि लखन सिया ते सुख मानी। इसलिए भगवान राम अपन दुखी हो जाते थे और उनको दुखी देख करके सीता लक्ष्मण दुखी होते थे, इसलिए पुरानी कथा सुनाते थे। लिखा है, लख सिया लखन विकल हो जाई। जब राम को दुखी देखते थे तो सीता लक्ष्मण जी विकल हो जाते थे और भगवान राम कौशल्या माँ और दशरथ जी और भरत को याद करके दुखी होते थे। लेकिन एक दूसरे के दुख का ख्याल रखते हुए प्रिया बंधुगत लखे रघुनंदन, धीर कृपाल भगत और चंदन। लगे कहन कछु कथा पुनीता, सुन सुख लह लखन और सीता। और वो बड़ी अच्छी अच्छी कथा कहने लगे, जिससे कि राम और सीता लक्ष्मण और सीता जी बहुत सुख पाने लगी। राम लखन सीता सहित सोत परन निकेत, जिमि बासव बस अमरपुर सची जयंत समेत। इससे हमें एक शिक्षा मिलती है कि कैसी भी परिस्थिति हो, एक दूसरे का ख्याल रख करके हमेशा खुश रहना चाहिए। जग वह प्रभु सिय लखन कैसे, पलक बिलोचन गोलक जैसे। और राम और सीता जी लक्ष्मण जी से इतना प्रेम करते थे जैसे कि आंखों के दोनों पलक जो बीच में गोला होता है उसकी रक्षा करते हैं, उसी तरह लखन की रहे और राम जी दोनों उनसे प्रेम करने लगे। सेवै लखन सिय रघुवीर, जिमि अविवेकी पुरुष शरीर। ये विधि प्रभु बन बसई सुखारी, खग मृग सुर ताप सहित कारी। कयो राम बन गमन सुहावा, सुनौ सुमंत अवध जिमि आवा। फिर उन साधु प्रभु पहुँचाई, सचिव सहित रथ देखे से आई। फिर सुमंत भगवान राम को छोड़ करके आए। मंत्री विकल बिलोक निषादु, कह न जाए जस भयउ विषादु। तब सुमंत भगवान राम को छोड़ करके गंगा के तट पर आए तो निषाद राज बहुत दुखी हुए। देख दक्षिण दिश है नाई, जन बिनु पंख विहंग कुलाई। तो दक्षिण दिशा की ओर, क्योंकि भगवान राम दक्षिण दिशा की ओर गए थे, उन्हें देख देख करके व्याकुल होने लगे। कौन? घोड़े जो उसमें रथ में रथ चला कर ले के गए थे, वो घोड़े दुखी होने लगे। तो सोचो, भगवान राम को जब पशु पक्षी इतना प्रेम करते थे तो मनुष्यों की क्या दशा हुई होगी। और हम और तुम जैसे लोग भगवान राम को प्रेम नहीं कर पाते। न जाने क्यों प्रेम नहीं भगवान राम से करती हैं। भगवान के समान कौन है संसार में? नहीं तन चरहि न पियहि जलु, मोचहि लोचन बार। व्याकुल भय निषाद सब रघुबर बाज निहार। दर धीरज तब कयउ निषादु, अब सुमंत्र पर हरि विषादु। तुम पंडित, क्या कह रहे, तुम विषाद को छोड़ दो। तुम पंडित परमारथ ज्ञाता, दरौ धीर लख विमुख विधाता। अभी विधाता विमुख है, इसलिए कुछ धीर धर लो। विविध कथा कहे कहे मृदुबानी, रथ बैठा रे उबर बस आनी। और निषाद राज ने सुमंत को कई तरह से धीर बनाते हुए उन्हें रथ में बैठा दिया। शोक शिथिल रथ सकई ना की, रघुवर बिरह पीर और बाकी। चरफराए मग चलाई न गोरे, मन मृग मन आन रथ जोरे। अंड के परई फिर हे रही पीछे, राम वियोग विकल दुख तीचे। जो कह राम लखन वे देई, कर कर हित रहते बाज बिरह गति कह कह के जाती, बिनु मन पन कब कल जय माती। भयो निषाद विषाद बसे, देखत सचिव तुरंत। बोले सुसेवक चार तव, दिए सारथी संग। जब ज़्यादा विकल देखा तो निषाद राज ने सुमंत के साथ सारथी भेज दिया अयोध्या के लिए और अब वो अयोध्या के लिए जाएँगे। नमो राघवाय नमो राघवाय। जैसी भी परिस्थिति हो, हम अपने भगवान से हमेशा प्रेम करते रहें। हमें भगवान को कभी भी भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि अयोध्या वासी भगवान राम से और घोड़े तक कितना प्रेम करते हैं तो हम और आप क्यों नहीं। अवश्य भगवान राम के सिवाय कुछ नहीं है और राम के करे हुए कार्यों से हमें बहुत सारी शिक्षाएँ ले लेनी चाहिए। जय श्री सीताराम। जैसा भी लगे कमेंट बॉक्स में लिख देना। नमो राघवाय।